चलिए, तो यहाँ पर सबसे पहले बात होने वाली है आपके पैसों के आ, आ, से जुड़े ऑनलाइन स्कैम्स की। और ऐसे पता चल रहा है कि जो ओटीपी जिसको आप सुरक्षित मानते हैं और टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के तहत आप इसका इस्तेमाल भी करते हैं, ये अब सुरक्षित नहीं रह गए हैं। ऐसा क्यों कहा जा रहा है और कैसे इससे जुड़े स्कैम्स भी अब सामने आ रहे हैं, समझते हैं। हमारे साथ Nitin Bhatnagar जुड़ गए हैं, एसोसिएट डायरेक्टर या पीसीआई सिक्योरिटी स्टैंडर्ड्स काउंसिल, और साथ ही Mukesh Choudhary cyber security expert भी हमारे साथ हैं। आप दोनों का स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में। और चलिए नितिन, आप ही के पास आऊँगी मैं सबसे पहले, क्योंकि ओटीपी जिसको हम बहुत सुरक्षित मानते थे, अब ये भी सुरक्षित नहीं रह गया है। जो बहुत ज़्यादा अलर्ट लोग हैं, अक्सर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को फॉलो करते हुए हमने देखे हैं, लेकिन उससे भी अब हैकर्स जो है बात नहीं मान रहे हैं और मेरे ख्याल से एक बार फिर से इनोवेटिव तरीका आपके ओटीपी को जो है हैक करने का आ गया है सामने। नितिन, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
आ, आ, मेरे को कविता आपकी आवाज आ रही है। मेरा इंटरनेट आज थोड़ा सा वीक है।
जी।
आ, शायद ओटीपी वीक हो रही है तो मेरा इंटरनेट भी वीक हो रहा है। But on a lighter note, देखिए fact multi factor authentication use करने के, uh, के कुछ तरीके होते हैं जिनको हमें समझना पड़ेगा कि मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन जैसे सब कुछ जो कि आपके पास होता है, जैसे पासवर्ड और पास फ्रेज, uh, कुछ जो आपके पास है जैसे आपकी टोकन डिवाइस या स्मार्ट कार्ड, या फिर आपका जो आप हैं खुद जैसे आपकी बायोमेट्रिक, आपके आयरिस स्कैन या आपके thumb scanner. So multi factor authentication को यूज करने के कई तरीके होते हैं, सिर्फ ओटीपी एक मोड नहीं है यहाँ पे। और आपको अदर इंफॉर्मेशन जो कि जियो लोकेशन है और टाइम है वो भी एक ऑथेंटिकेशन प्रोसेस में यूज होते हैं। यहाँ पे जो लोग ओटीपी के साथ जिनको ओटीपी ले ली जाती है उनको ये आ, समझना होगा कि वो फ्रॉडस्टर्स आपसे जानबूझ के, क्योंकि वो आपकी पर्सनली आइडेंटिफाइड इंफॉर्मेशन को किसी ना किसी तरीके से आपसे ले पा रहे हैं और उस इंफॉर्मेशन को यूज करके ही वो आपके साथ इस तरीके के ओटीपी फ्रॉड्स कर पा रहे हैं। टेक्निकली अगर यहाँ देखें हम, जब आप किसी डील को ऑनलाइन क्लोज करने की कोशिश करते हैं, आपको कभी भी हाई प्रेशर टैक्टिक्स यूज करी जाती हैं इन फ्रॉडस्टर्स के के सामने से कि आपको तुरंत ओटीपी बताना है, आपको तुरंत कोई इन्फॉर्मेशन हमें देनी है। वहीं आप आ, को सतर्क होना है कि वहीं आप इन फ्रॉडस्टर्स के चंगुल में फंस सकते हैं। कभी भी आपको एक ऑनलाइन डिसीजन जो होती है तुरंत लेने वाली नहीं है। और और कम से कम अगर आपको ऐसा लग जाए प्रोसेस में, उस पूरे प्रोसेस में कि कहीं आपसे कोई इंफॉर्मेशन ऐसी ली जा रही है जो आपको आपको नहीं देनी चाहिए, तो आपको रुक जाना चाहिए और उनसे आपको राइटिंग में कुछ चीज लेनी चाहिए या फिर उनको तुरंत ही मना कर देना चाहिए या आपको वो इंफॉर्मेशन देनी ही नहीं है। तो यहाँ पे मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन एक तरीका है जो आपको बचाता है, बट ओटीपी उसका एक पार्ट है, राइट। सो ओटीपी के साथ साथ अब कई सारे और तरीके भी आ गए हैं जिससे आप अपना आप को इन ओटीपी फ्रॉड से बचा सकते हैं।
काफ़ी बुनियादी बातें आपने सामने रखी है और मुकेश, आप भी इत्तेफाक रखते होंगे नितिन की बात से?
जी, बस मैं उसमें कुछ एड ऑन करना चाहता हूँ।
जी बोलिए।
सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ओटीपीज का जो सिस्टम है इसको उसकी प्रॉपर अवेयरनेस नहीं है कंट्री के अंदर। अवेयरनेस एज इन ये अवेयरनेस तो काफी हद तक बैंकों ने और आरबीआई ने कर दी कि आपसे अगर कोई ओटीपी माँगता है तो उसे ओटीपी नहीं देना है, चाहे वो कोई बैंक का रिप्रेजेंटेटिव बन के बात करे। बट सबको ये समझना होगा कि ओटीपीज कहाँ पे काम आते हैं, जहाँ पे थ्री डी गेटवेज होते हैं, जो पेमेंट गेटवेज होते हैं। पेमेंट गेटवेज में इंटरनेशनल जो फॉरेन कंट्रीज हैं वहाँ पे मल्टीपल जगह ऑनलाइन पेमेंट के टू डी गेटवेज हैं। टू डी गेटवे पे ओटीपी नहीं पूछा जाता। जब आप card number, expiry date, CVV insert करते हैं किसी का तो डायरेक्टली ट्रांजेक्शन हो जाता है। अब आरबीआई ने जो ये मैंडेट लगाया है, आरबीआई ने मैंडेट इंडिया के गेटवेज पे लगाया है, तो इंडिया में तो गेटवेज जो हैं वो थ्री डी गेटवे को फॉलो करते हैं, बट मल्टीपल फॉरेन कंट्रीज में ऐसा हो जाता है। तो अगर आपका कार्ड का नंबर, एक्सपायरी डेट, सीवीवी अगर किसी वेबसाइट का या कोई शॉपिंग वेबसाइट का डेटाबेस लीक होता है और उस डेटाबेस में ये सारी इन्फॉर्मेशन स्टोर्ड है तो कोई मिसयूज कर सकता है, और ऐसे काफी सारे इंसिडेंट्स होते रहते हैं, time to time databases leak होते रहते हैं। सेकेंडली, अगर किसी को ये आपकी तीन इन्फॉर्मेशन पता है, कोई आपका जानकार है, मिलने वाला है, तो वो भी उसको मिसयूज कर सकता है। तो एक तो अगर आप ये सोचते हैं कि आप किसी को ओटीपी नहीं देंगे तो आपके अकाउंट से पैसे नहीं जा सकते, तो ये एक गलत स्टेटमेंट है। सेकेंड पार्ट ये है कि जो इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन अधिकतर लोग जो यूज करते हैं, क्योंकि मोस्टली लोग तो यूज करते ही नहीं है, उसे डिसेबल करना नहीं पता कि उसे हमें डिसेबल कर देना चाहिए, हम यूज ही नहीं करते हैं, तो एटलीस्ट काफी सारे फ्रॉड से वो बच पाएँगे। और ट्रांजेक्शन्स के ऊपर लिमिट लगाना जरूरी है। आपके बैंक्स जो हैं वो नेट बैंकिंग में आपको फैसिलिटी देते हैं कि ऑनलाइन ट्रांजेक्शन पांच हजार से ऊपर या दस हजार से ऊपर ना हो, क्योंकि फ्रॉडस्टर्स जो होते हैं प्रेफरेबली वो दो चार हजार के पीछे नहीं लगते, वो एक बड़े अमाउंट को टारगेट करते हैं और बड़ा अमाउंट जो है वो सक्सेसफुली फिर ट्रांजेक्शन जब फेलियर आएगा आपके मोबाइल पे मैसेज, तो आपको पता चल जाएगा कि कोई ना कोई अटेम्प्ट कर रहा है उस ट्रांजेक्शन के लिए। तो सेकेंडली, अब ओटीपीज के अलावा क्या होगा कि जो फ्रॉडस्टर्स हैं उन्होंने ये सोचा कि अच्छा ठीक है ओटीपी मांगेंगे तो ओटीपी देना तो सबने बंद कर दिया है, तो अब क्या करें। अब ट्रेडिंग के नाम पे, इन्वेस्टमेंट के नाम पे, वर्क फ्रॉम होम के नाम पे, तो फ्रॉड्स के मेथड्स चेंज होते जाते हैं टाइम टू टाइम।
आपने यहाँ पे मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन की बात की है, टू स्टेप वेरिफिकेशन की बात की है, लेकिन इसमें आप मुझे ये बताइए, जिस तरह से जालसाजी बढ़ रही है और लगातार हम इनोवेशन देख रहे हैं, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के आगे बढ़कर आप और किन किन बातों का ध्यान रख सकते हैं? अपने पासवर्ड को आप कैसे ऑथेंटिकेट कर सकते हैं, कैसे और कोई सुरक्षित तरीका हो अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर लॉगिन करने का? एक तो बहुत सारे लोग हैं जो जब लॉगिन करते हैं तो लॉग आउट करते ही नहीं है, तो क्या ये एक तरीका है कि आपको ध्यान में रखना चाहिए? आप किसी ऐप में जा रहे हो, बैंकिंग ऐप्स तो खैर अपने आप आपको कुछ सेकंड्स अगर इनऑपरेटिव हो तो लॉग आउट कर देते हैं, लेकिन अगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आप जा रहे हैं, ई कॉमर्स वेबसाइट्स पर आप जा रहे हैं, तो आप लॉग इन करने के बाद लॉग आउट नहीं करते हैं, आप वो ऐप को भले ही बंद कर दे हो, बंद कर देते हो। तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन रखा भी है, उसके अलावा भी क्या एक और सेफगार्ड वॉल के तहत कोई चीज़ काम कर सकती है?
बेसिकली तो ये कॉम्बिनेशन है।
नितिन, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? नितिन
हाँ, मुझे आपकी आवाज आ रही है कविता।
जी जी।
तो तो आई थिंक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आई थिंक हमारे मेरे फेलो गेस्ट ने भी बोला कि पैनलिस्ट ने बोला कि यहाँ पे सोशल इंजीनियरिंग का जो अटैक होता है ना, वो उससे बचना बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली चीज। और आप अगर ये जो हैकर्स जो फ्रॉडस्टर्स होते हैं वो ह्यूमन की जो वल्नरेबिलिटीज होती हैं उनको टारगेट करते हैं और आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश करते हैं। सो साइकोलॉजिकल ये आपको मैनिपुलेट करते हैं टेक्निक्स के साथ और आपको ट्रिक करते हैं आपकी लॉगिन क्रेडेंशियल्स या फिर आपके एमएफए के जो प्रोसेस को बाईपास करने का। ना यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज जो है, आपको आपको in addition to the two factor authentication आप क्या कर सकते हैं, आप पुश बेस्ड नोटिफिकेशंस को भी यूज कर सकते हैं या फिर आप ऑथेंटिकेटेड एप्स को यूज कर, कर सकते हैं जहां पे आप आपको सिर्फ ओटीपी जनरेट होगी on random, on the fly वो ओटीपी आपको जनरेट करेंगे, एक पासवर्ड, एक कोड जनरेट करेंगे जिसको आप यूज करके अपने अकाउंट्स को लॉग इन कर सकते हैं। सो इन एडिशन जो आपको ओटीपीज आती हैं उसके ऑन टॉप ऑफ इट ये एक एडिशनल फीचर है या एडिशनल सिक्योरिटी लेयर बोल लीजिए, इससे आप अपने अकाउंट्स को सेफगार्ड कर सकते हैं।
चलिए, इसके अलावा यहाँ पर जितनी भी तरह की चीज़ें आप इस्तेमाल कर रहे हैं सेफगार्ड करने से करने के लिए, और सोशल इंजीनियरिंग की हमने बात की है, इससे निपटने की रणनीति की हमने बात कर ली है, आ, लेकिन स्कैमस्टर्स जो है किस तरह से आपको ट्रैक करते हैं और किन किन बातों का यहाँ पर, because आपका एक सोशल प्लेटफॉर्म का बिहेवियर होता है, आपका ऑनलाइन बिहेवियर होता है जिसको ट्रैक किया जाता है, और उसके आधार पर जो है न सिर्फ आपको विक्टिम के तौर पे बनाया जाता है बल्कि उसका एक ज़रिया होता है, उसका एक पैटर्न भी होता है। मान लीजिए जैसे कि आपने बात की मुकेश के आपको एड्स उसी तरह के आएंगे, अगर कोई आप सर्च डाल देते हैं कहीं अपने गूगल पर किसी भी चीज़ को लेकर, मान लीजिए आपको कोई चीज़ खरीदनी है, कहीं ना कहीं उसी तरह के सारे विज्ञापन आपको आपके फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे सब जगह देखने शुरू हो जाएंगे। और कहीं ना कहीं ये भी एक तरीका होता है जिससे आप हैकर्स जो हैं आपके चीज़ों के बारे में पता लगाते हैं। गोपनीयता अपनी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे रखना बहुत ज़रूरी होती है। तो कैसे आ, आ, ये सब चीज़ें तो आपने लॉग इन लॉग आउट और टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन सबका तो ख्याल रख लिया, लेकिन अपने बिहेवियर, ब्राउजिंग, स्क्रोलिंग, एटीट्यूड को आप कैसे बदलें?
अ, सबसे पहले तो क्या होता है कि जब अ, कोई भी यूजर होता है, अ, वो ये देखता है, जैसे हम मोबाइल फोन परचेज करते हैं तो ये देखते हैं कि मोबाइल फोन में कैमरा कितना मेगापिक्सल है। तो प्रेफरेबली लोग ये देखते हैं कि हमें फैसिलिटी क्या मिल रही है। अगर आप क्रेडिट कार्ड ले रहे होंगे तो क्रेडिट कार्ड पे आपका पहला ध्यान इसी पे जाएगा कि क्रेडिट कार्ड की लिमिट कितनी मिल रही है मुझे, और सिक्योरिटी पार्ट और उसका जो प्राइवेसी और सिक्योरिटी वाला पार्ट है उसके ऊपर लोगों का लीस्ट इंटरेस्ट है। तो यही एक लूप होल है जिसकी वजह से वो टारगेट विक्टिम्स बन जाते हैं।
और यहाँ पे आप सोशल मीडिया या गूगल जीमेल अकाउंट या अदर अकाउंट जो हैं, ईमेल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, उसके अंदर फैसिलिटीज हैं। जैसे फेसबुक है, तो फेसबुक की अगर मैं बात करूँ, एक, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ फेसबुक का। फेसबुक में काफ़ी सारे यूजर्स को टारगेट किया जाता है, तो फेसबुक में ऑप्शन देता है, फेसबुक सेटिंग्स में जाके आप प्राइवेसी में जाके प्रोफाइल लॉकिंग का एक ऑप्शन है जिसको सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रोफाइल लॉक हो जाएगी और आपकी डिस्प्ले पिक्चर के अलावा ऑलमोस्ट सारी की सारी इन्फॉर्मेशन प्रोटेक्टेड रहेगी और कोई भी आउटसाइडर जो आपका फ्रेंड नहीं है वो आपकी कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं देख सकता, वो ही नहीं देख सकता आपने क्या पोस्ट किया है, आपके फ्रेंड्स कितने हैं। इससे एक फ्रॉड है जो ऑलमोस्ट निग्लेक्ट ही हो जाता है, बच जाते हैं, जिससे का, जिसके काफ़ी सारे लोग, काफ़ी officers, ministers, in fact chief ministers भी इसके शिकार हुए, जिसके अंदर फेक प्रोफाइल क्रिएट करके आपके जो फ्रेंड सर्कल है, क्योंकि आपकी फ्रेंड लिस्ट विजिबल है, आपकी एक फेक प्रोफाइल क्रिएट हो जाती है, फ्रेंड लिस्ट विजिबल होती है, सारे फ्रेंड लिस्ट को मैसेजेस सेंड होते हैं कि I am in a trouble और मुझे इतने अमाउंट की रिक्वायरमेंट है। तो वो एक पैनिक की सिचुएशन हो जाती है कि उनको काफी सारे कॉल्स आने स्टार्ट हो जाते हैं कि अब मुझे क्या करना चाहिए। अब प्रिकॉशनरी मेजर क्या है कि आप अपनी प्रोफाइल अगर लॉक करके रखते हैं तो आपके पोस्ट के बारे में नहीं पता, आप कहीं ट्रेवल कर रहे हैं तो ये किसी को नहीं पता, आपके फ्रेंड में, फ्रेंड लिस्ट में कौन कौन लोग हैं ये नहीं पता। तो काफी हद तक अपनी प्राइवेसी को मेंटेन करने से कुछ फ्रॉड्स ऐसे हैं जिसको आप कंप्लीटली अवॉइड कर सकते हैं। सेकेंडली, आपने कहा कि जो हम बात कर रहे हैं, जो बोलते हैं, उसके एडवर्टीजमेंट्स आ जाते हैं। तो जो भी आप ईमेल सर्विस प्रोवाइडर यूज कर रहे हैं उसमें ऑप्शन होता है कि उसको रेस्ट्रिक्ट करना है क्या। तो जैसा भी आप ईमेल सर्विस प्रोवाइडर यूज करेंगे उसके सेटिंग्स को एक्सप्लोर करना चाहिए हमें। तो जब भी हम कोई सोशल मीडिया अकाउंट क्रिएट करते हैं, चाहे वो एक्स पे हो या अदर प्लेटफॉर्म्स हो जैसे इंस्टाग्राम हो, तो वहाँ की settings, security settings, privacy settings को एक्सप्लोर करने की जरूरत है। ऑप्शन सब है, अब आपको ये देखना है कि आप उसको अलाउ करना है या आपको इसको डिनाई करना है, इसकी समझ होना बहुत इंपॉर्टेंट है।
आखिरी सवाल एक नितिन आपसे मैं लूंगी और उसके बाद हम इस चर्चा को समेटेंगे।
हम्म।
तो हमने बात कर ली मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन की, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन की। अब जो लोगों के लिए, जिन लोगों के लिए नितिन ये चीज़ नई है, उन्हें ज़रा बता दीजिए कि इसको सेटअप कैसे करते हैं, कहाँ कहाँ अपने फ़ोन में और अपने बाकी तमाम गैजेट्स में आपको जाना होगा। कई बार बहुत सारे आईफोन यूज़र्स के साथ हमने देखा है कि एक बार एक जगह से वो लॉगिन करते हैं तो उन, उनके सारे गैजेट्स में वो लॉगिन हो जाते हैं। ये भी एक चीज़ें हैं, प्रॉब्लम है जो सामने आती है, क्योंकि अगर एक जगह आप हैक हो गए हैं देन एवरीथिंग, सब कुछ चला जाएगा सब जगह से। तो अब बताइए कैसे इसको सेट करना चाहिए समझदारी से, और सेट करने के बाद याद भी तो रखना पड़ेगा।
करेक्ट। कविता, एक सबसे पहली चीज मैं आपके शो पे हमेशा बोला हूं कि अपने बिजनेस और पर्सनल ट्रांजैक्शंस को आपको अलग रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है पहले वो चीज। कभी भी पर्सनल और बिजनेस ट्रांजैक्शंस एक साथ मत रखिए, एक कंप्यूटर पे मत रखिए, एक डिवाइस पे मत रखिए, इसको सेग्रीगेट कर दीजिए। दूसरी चीज इंपॉर्टेंट, आपको कैसे करना है, आपको सेटिंग्स में जाके, क्योंकि अब ऑलमोस्ट सारे प्लेटफॉर्म्स अपने सिक्योरिटी सेटिंग्स के बारे में पब्लिक में इसको बताते हैं, डॉक्यूमेंट्स इसके पब्लिश किए जाते हैं, तो आपको सेटिंग्स में जाके अपने सोशल मीडिया, उन सोशल मीडिया वेबसाइट्स की सेटिंग्स में जाके आपको two F A, two factor authentication को सेटअप करना है, अपने आपको ईमेल अकाउंट्स के टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को सेटअप करना है। इन केस अगर आपको लगता है कि टू एफ ए भी आपको लगता है कि काम नहीं कर रहा है, तो आपको अपने मोबाइल में ऐप स्टोर में हो या फिर आप अगर आप आईफोन यूज कर रहे हैं या फिर आप एंड्रॉइड यूज कर रहे हैं, तो आपको अपने स्टोर्स में जाके, ऐप स्टोर्स में जाके आपको ऑथेंटिकेटेड एप्स, ऑथेंटिकेटर्स एप्स होती हैं, उनको डाउनलोड करना है। उसके साथ आप उनको मैप कर सकते हैं। और जब भी आ, आप अपने किसी सोशल मीडिया या ईमेल को यूज करने की कोशिश करते हैं तो वो आपको आ, इस तरीके के कोड्स को इस्तेमाल करने के लिए बोलेगा और ये कोड कोई भेजेगा नहीं आपको, ये ऑटोमेटिकली ये एप्स आपके लिए जनरेट करेंगी। तो chances are very very minimal कि आपको आपके अकाउंट्स यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हो पाएंगे। सो, इनको आपको थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा, थोड़ा सा थोड़ा सा उन वेबसाइट्स पे जाके पढ़ना पड़ेगा कि किस तरीके से ये ये आपको सेट करने हैं। सोशल मीडिया पूरा प्लेटफॉर्म, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आपको पूरा एक्सेस देते हैं समझने के लिए। ऑथेंटिकेटेड, ऑथेंटिकेटेड, ऑथेंटिकेटिंग एप्स आप डाउनलोड कर सकते हैं ऐप स्टोर से, आपके लिए इजी रहेगा और उनको यूज कर सकते हैं। दूसरी चीज, जब आप कहते हैं कि आपके अकाउंट्स एक दूसरे अकाउंट से लिंक हो जाते हैं, आईफोन में ये स्पेशली होता है कि जब आप एक जगह लॉग इन कर लेते हैं, क्योंकि आपकी एक आईडी होती है जिसके साथ वो सारे आपके डिवाइसेस मैप हो जाते हैं। तो कोशिश करिए कि ये इजी और कन्वीनियंस के लिए करा गया है, बट आपको अपने अपने पासवर्ड सिक्योरिटीज को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा फोन के, जिससे और अपने पासवर्ड को और ज्यादा पास फ्रेज में बनाना पड़ेगा, जिससे कि एटलीस्ट कोई उसको गैस ना कर पाए। और यही तरीके हैं कुछ जिससे आप बच सकते हैं किसी भी टाइप के फ्रॉड होने से। बट आपको रिसर्च तो यहाँ पे करना पड़ेगा और यहाँ पे कोई आपको स्पून फीड नहीं करेगा, बट आपको खुद अपना आप रिसर्च करके उसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। सारे फीचर्स आपके मोबाइल एप्लीकेशंस में, सोशल मीडिया अकाउंट्स की सेटिंग्स के सेटिंग्स में अगर आप जाएंगे तो उसमें आपको ये सारे फीचर्स दिखाई देंगे।
ऑलराइट, इन बातों का ख्याल रखें और बहुत ही सेफली आप तमाम तरह की ब्राउजिंग या आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं सोशल मीडिया अकाउंट्स पर वो आप कर सकते हैं। लेकिन हाँ, बहुत हद तक आपकी ऑनलाइन सेफ्टी सिक्योरिटी और ख़ासतौर से आपकी फाइनेंशियल ऑनलाइन सेफ्टी सिक्योरिटी आप ही के हाथ में है, तो इन बातों का ख्याल रखें और इन पर अमल करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का इस खास पेशकश में शिरकत की और दर्शकों को बताया कि ओटीपी का महत्व क्या है और कैसे इससे जुड़े स्कैम से बचा जा सकता है। रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार हम बात करने वाले हैं आपके पोर्टफोलियो में आ, आ, कैसे वक्त आ गया है कुछ अहम बदलाव करने का। एसआईपी के जरिए अगर आप निवेश करते हैं तो ये निवेश आपके लिए कितने फायदे का रह सकता है और क्या करने पर घाटा भी हो सकता है। एंथनी हिलेरी हमारे साथ जुड़ेंगे, इस खास चर्चा के अंश आपको दिखाएंगे ब्रेक के बाद।